हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि 2011 से लेकर 18 में किस प्रकार के क्वेश्चंस आपके पूछे जा चुके हैं एग्जाम में, उस प्रकार की एक सीरीज लेके आया था मैं आपके लिए, जिसकी मैंने आपको इंपॉर्टेंट छह से सात वीडियोस करवा दी थी। अगर आपने देखी होंगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी है तो मैंने आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और अलग से चैनल में प्लेलिस्ट बना रखी है, वहां जाकर आप उन वीडियोस को देख सकते हो। तो उसी सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे। तो इस वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन क्या बोल रखा है कि निम्न ग्रिड वर्गाकार कागज पर खींचा गया है, जो कि आप फिगर देख सकते हो, थाउजेंड हंड्रेड टेंस एंड वंस, यानी कि वंस टेंस इकाई दिहाई सैकड़ा हजार करके आपको लिख रखा है। इस प्रकार का फिगर आपके दो बनाए गए हैं। क्या बोल रखा है, यह निरूपण किसकी ओर संकेत करता है, यानी कि जो फिगर बनाया है वो किसकी ओर संकेत करता है। पहला, दिहाई और इकाई की तुलनात्मक, दूसरा गणित खेल, तीसरा गिनतर यानी कि जो अबेकस होता है पर संख्याओं की स्थिति, और चौथा स्थानीय मान की अवधारणा। तो देखो पहला क्या बोल रखा है, वंस यानी कि इकाई के ऊपर बिंदु डाल रखी है, और दूसरे फिगर में आपकी दिहाई पर मतलब टेंस पर डाल रखी है, ये बिंदु है डॉट डॉट जो डाल रखे हैं। तो वो आपको किस प्रकार का फेसिस कराना सिखा रहा है, किस प्रकार की शिक्षा दी जा रही है, तो वो आपको इकाई दिहाई की आपको सैकड़ों की चीजें दिखाई जा रही है, मतलब स्थानीय मान यानी कि कंसेप्ट ऑफ प्लेस वैल्यू की बात यहाँ पर आपको सिखाई जा रही है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा तीन का बच्चा चार सौ बयासी को चार सौ बयासी तो पढ़ता है, लेकिन लिखते समय उसको क्या लिख देता है, चालीस हजार बयासी, मतलब चार सौ को उसने अलग कर दिया और बयासी को उसने अलग कर दिया, इसलिए उसको लिखते समय त्रुटि हो रही है। और आगे क्या बोल रखा है, यह शिक्षक के लिए किस ओर संकेत करता है, तो किस ओर करता है, पहला, शिक्षक को स्थानीय मान विषय तभी पढ़ाया जाना चाहिए जब बच्चा संख्या को भली प्रकार से लिखना सीख जाए, या दूसरा, बच्चा कक्षा में एकाग्र नहीं है और ध्यान से नहीं सुनता है, मतलब वो पूर्ण तरीके से सक्रिय नहीं है क्लास में और सही से नहीं सुनता है। तीसरा, बच्चे ध्यान से सुनता तो है लेकिन स्थानीय मान की समझ स्थापित नहीं कर पाया। और चौथा, बच्चे संख्या की अभिव्यक्ति के विस्तारित रूप और लघु रूप में भ्रमित है। तो देखो चार सौ बयासी को लिख क्या रहा है, चालीस हजार बयासी, मतलब चार सौ बयासी, इसका मतलब वो सुन तो सही रहा है लेकिन लिखते समय उसको प्रॉब्लम हो रही है। तो ऑप्शन नंबर आप यहाँ तो ये बिल्कुल ही हटा दीजिए कि दूसरा कि बच्चा वो सुन नहीं रहा है सही से, ओके, तो दूसरा तो आपका ऑटोमेटिकली हट गया। बचे बाकी तीन। चौथा ऑप्शन क्या है, बच्चे संख्या की अभिव्यक्ति से विस्तारित रूप से लघु रूप में भ्रमित है। देखिए विस्तारित रूप और लघु रूप वो आपका क्या है, एक लंबे व्याख्या को, लंबे शब्द को लिखने के लिए किया जाता है, लेकिन यहाँ पर जो है वो आपका स्थानीय मान और क्या है आपका वास्तविक मान के बारे में बच्चे को पूर्ण रूप से ज्ञान नहीं है। तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर थर्ड सही होगा कि बच्चा ध्यान से सुनता तो है लेकिन उसको स्थानीय मान की समझ स्थापित नहीं कर पाता है, इसलिए वो चार सौ बयासी को चालीस हजार बयासी।
लिख रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी छात्र से नीचे दी गई संख्या को पढ़ने के लिए कहा गया जो कि 306, 408, 4008 और 4010 लिखी हुई है। उसने इन्हें इस प्रकार पढ़ा। पहला तीस छः मतलब जो तीस सौ, तीन सौ छः लिखा था उसको तीस छः, चालीस आठ मतलब चार सौ आठ को चालीस आठ, चार सौ आठ या चालीस दस, इस प्रकार से उसने सारी चीज़ों को क्या करा है, पढ़ा है। तो पढ़ने में जो त्रुटि का कारण है वो क्या कारण है, तो अभी मैंने आपको एक क्वेश्चन करवाया था चार सौ बयासी को चालीस हजार बयासी पढ़ रहा था, तो उसमें किस प्रकार की चीज़ों की दिक्कत थी बच्चों को वहाँ पर, वो स्थानीय मान की दिक्कत थी। तो इसी प्रकार से इसका भी आंसर होगा, लेकिन ऑप्शन थोड़ा सा यहाँ पर चेंज होगा। कैसे, ऑप्शन पहला देखो क्या बोल रखा है कि गणित का अध्ययन करने के लिए उपयुक्त नहीं है, यानी कि छात्र को जो गणित करने के लिए वो पूर्ण रूप से उसका विकास नहीं हुआ, इसलिए वो छात्र उपयुक्त नहीं है गणित को करने के लिए। दूसरा, छात्र स्थानीय मान की संकल्पना को नहीं समझता है और उसे केवल दो अंकों की संख्या को पढ़ना आसान लगता है। तो यही आपका ऑप्शन नंबर बिल्कुल सही आंसर होगा कि बच्चे को स्थानीय मान की संकल्पना की पूरी समझ नहीं है और वो केवल दो अंकों की संख्या को ही लिख सकता है। बाकी ये संख्या देखिए कितनी की है, तीन या चार अंकों की संख्या है। मेन प्रोबेबली यहाँ पर स्थानीय मान की है, मतलब प्लेस वैल्यू के ज्ञान बच्चे को नहीं है, इसलिए इस प्रकार की वो त्रुटियां करता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा दो के कुछ विद्यार्थियों को हासिल वाले दो अंकों की संख्या के जोड़ में कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, इस समस्या के कारण है। तो दो अंकों की जो संख्या होती है उसको जोड़ करने में बच्चों क्या आ रही है, समस्या आ रही है। इसके पीछे समस्या का कारण क्या हो सकता है? पहला, गणित में रुचि का अभाव। दूसरा, अंकित मान और स्थानीय मान में अंतर की समझ का अभाव। तीसरा, शून्य के महत्व की समझ की अभाव। या चौथा, पुनः समूहीकरण की प्रक्रिया की समझ का अभाव। तो देखिए, यानी कि जो आपका पूरा दो संख्याओं की जो जोड़ होते हैं उसको ऊपर नीचे लिखकर उसके प्लस करने के बाद जो इधर आपकी दस से ज़्यादा संख्या होती है, नौ से ज़्यादा संख्या होती है, उसको उठाकर इधर लाना होता है। मतलब पूरा का पूरा उसका रीग्रुपिंग प्रोसेस, जिसे आप इंग्लिश में कह सकते हो, पुनः समूहीकरण की प्रक्रिया की समझ का अभाव है। जैसे कि आपकी लास्ट संख्या यानी कि इकाई अंक जो है दो और आठ है, दोनों को प्लस करने पर क्या आता है दस, नीचे आप लिखते हो जीरो और एक की वैल्यू इधर चली जाती है, हासिल चली जाती है, तो वो उसको क्या कहा जाता है, रीग्रुपिंग प्रोसेस कहा जाता है, जिसमें बच्चे को क्या आ रही है, समस्या आ रही है दो अंकों को जोड़ने में। इसलिए बच्चे की वो किस प्रकार की समस्या होती है, पुनः समूहीकरण की समस्या होती है, उसका क्या है बच्चों के अंदर अभाव है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक शिक्षार्थी को संख्या और परिकलन में समस्या हो रही है तो उसे असमर्थता हो सकती है जिसका नाम है। तो किस प्रकार की समर्थता हो सकती है यदि यदि बच्चा संख्या और परिकलन समस्या कर रहा हो, मतलब ऐसी समस्या कर रहा हो जो कि किस प्रकार की है, आपकी मैथमेटिक्स से रिलेटेड है, गणित से रिलेटेड है। संख्या और परिकलन, यहाँ संख्या का मतलब क्या है, गणित में ही इस्तेमाल की जाती है संख्या और परिकलन, तो वहां पर किस प्रकार का होगा। तो मैंने आपको जब डिसेबिलिटीज करवा रहा था उसमें मैंने आपको बताया था जब भी बच्चा मैथ से रिलेटेड प्रॉब्लम को देखता है, सॉल्व नहीं कर पाता है, उसमें किस प्रकार की आती है आप अक्षमता, डिस आपकी डिसेबिलिटी, तो उसको कहा जाता था डिस्कैलकुलिया। ओके, वहां पर मैंने आपको क्या बताया था, डिस्कैलकुलिया, लेकिन यहाँ पर आपका कहीं पर डिस्कैलकुलिया नहीं है, उसकी जगह पर आपका नाम दे रखा है। ऑप्शन नंबर सेकंड देखो, गणितीय अक्षमता। तो ध्यान रखिए, गणितीय अक्षमता दे रखा हो या डिस्कैलकुलिया दे रखा हो, दोनों एक ही नाम होता है, एक ही उसका मतलब होता है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, योग और व्याकलन पर आधारित शब्द में दिए गए सवालों को हल करने की विद्यार्थियों की दक्षता का आकलन करने के आकलन के शीर्षक है। तो आपका यहाँ पर देखो क्या बोल रखा है, योग और व्याकरण पर आधारित, मतलब आपके ऐसे जो कि क्या है, आपके पूरे के पूरे वर्ड प्रॉब्लम को एडिशन और सब्ट्रैक्शन रूब्रिक के द्वारा जो असाइनमेंट्स दी जा रही है उसकी बात करी जा रही है। ओके, तो ये किस प्रकार का आकलन शीर्षक हो सकता है? पहला, सवाल का बोधन और सही जवाब लिखना। दूसरा, सवाल की पहचान सही सक्रिय निष्पादित करना। तीसरा, गलत आंशिक रूप से सही पूर्णतया सही। या चौथा, सवाल का बोधन निष्पादित की जांच करने वाला या जानने वाली संख्या की पहचान, संख्या की गणित के रूप में निपुणता और समस्या का समाधान और प्रस्तुतिकरण। तो देखो यहाँ पर क्या बात करी जा रही है, जो कि मैंने आपको एक चीज बताई थी रूब्रिक्स में कि यहाँ पर क्या होता है। देखो पूरी की पूरी जो रूब्रिक्स होती है, जो कि आपका पूरा क्या कहलाता है, जो असाइनमेंट दिया जाता है उसमें बच्चे का क्या करा जाता है, सारी चीजें देखी जाती है। कैसे चेक किया जाता है कि बच्चे ने स्टेप वाइज लिखा है या नहीं लिखा, फॉर्मूला लिखा है या नहीं लिखा, उसके बाद उसके जो स्टेप्स है सॉल्व करने के वो लिखे हैं नहीं लिखे, सारी चीज़ करके उसके नंबर दिए जाते हैं, उस अनुसार नंबर दिए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही है, सवा आपका सवाल का बोधन, निष्पादित की जाने वाली संख्याओं की पहचान, समस्या की गणित के रूप में निपुणता और समस्या का समाधान और प्रस्तुतिकरण, इन सारी चीज़ों को देखकर आपका पूरा का पूरा चेक किया जाता है, चाहे वो आपका एडिशन हो, सब्ट्रैक्शन हो, मल्टीप्लाई हो या किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन हो, उस चीज़ों में सारी चीज़ों को देखते हुए उसका क्वेश्चन को सॉल्व की जाती है। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा चौथी में बिंदु और रेखा पर ज्यामिति पाठ के लिए आकलन निर्देशन होगा। पहला, रेखा किरण और रेखा चित्र में अंतर कर सकता है और उन्हें परिभाषित कर सकता है। दूसरा, रेखा और रेखाखंड में अंतर कर सकता है, बिंदु चिन्हित कर सकता है, दी गई लंबाई के अनुसार परिशुद्ध रूप से रेखाखंड खींच सकता है। तीसरा, सेंटीमीटर और इंचों में रेखा को परिशुद्ध रूप से मापा जा सकता है, रेखा का नाम बता सकता है। चौथा, परिशुद्ध रूप से सेंटीमीटर और इंचों में रेखा खंड को माप, यहाँ पर हल्का सा मिसप्रिंट हो गया, माफ नहीं होना चाहिए था, माप सकता है और रेखा खंड के अंत बिंदु को चिन्हित कर सकता है। तो रूब्रिक्स के अनुसार यानी कि कक्षा में जो चौथी और बिंदु की रेखा होती है, ज्यामितीय पाठन का जो आकलन निर्देशन करा जाता है उसमें क्या किया जा सकता है, कैसे किया जा सकता है? तो ऑप्शन नंबर सेकंड, रेखा और रेखा खंड में अंतर कर सकता है, बिंदु चिन्हित पर कर सकता है, दी गई लंबाई के अनुसार परिशुद्ध रूप से रेखाखंड खींच सकता है। ये सारी की सारी चीजें बच्चा कर सकता है एज ए चौथी क्लास में बच्चा, क्योंकि सारी की सारी चीजें क्या है, नॉर्मल है। सारी चीजें आप बताते हो बच्चों को, रेखा खिंचाना, रेखा खंड बनाना या फिर उसके अनुसार अलग अलग लंबाई के अनुसार उस चीजों को बांटना, ये कर सकता है चौथी क्लास में, जो कि बच्चों को एज ए नॉर्मल हम करना सिखाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका बिल्कुल सही आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा चौथी के लिए समय के मूल्यांकन का या के प्रचल होगा, क्या होगा? पहला, ध्यान रखिएगा समय के लिए बोल रखा है, केवल अंकीय घड़ी पर समय पढ़ना, एएम और पीएम की संकल्पना। दूसरा, केवल अंकीय घड़ी पर समय पढ़ना। तीसरा, केवल संतृप्त घड़ी पर समय पढ़ना। या चौथा, अंकीय घड़ी और दृश्य घड़ी पर समय पढ़ना, आधा घंटा अधिक, चौथा चौथाई घंटा अधिक, चौथाई घंटा कम, एएम और पीएम की संख्या, मिनट और सेकंड का में संबंध। तो ये सारी की सारी चीजें जो कि समय पढ़ाने के लिए सबसे ज्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट सही रहेगा। तो ऑप्शन नंबर हम फोर्थ इसका बिल्कुल सही मानेंगे कि बच्चों को सारी चीज, चाहे वो आधा घंटा ज्यादा हो, आधा घंटा कम हो, चौथाई घंटा ज्यादा हो, चौथाई घंटा कम हो, उसकी अंकीय मतलब ऐसी घड़ी जो देखी जा सकती हो, ऐसी घड़ी जो कि अलग से नंबर प्रिंट आउट लिखे रहते हैं, वो सारी प्रकार के समझने के लिए, सारी प्रकार की चीजों को देखने के लिए बच्चों को सिखा सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर फोर्थ इसका बिल्कुल सही है। समय के लिए आप मूल्यांकन करने के लिए इस चीजों का इस्तेमाल सबसे बेटर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हस्तपरक प्रतिमान, स्थिर चित्र, लिखित प्रतीक, मौखिक और लिखित भाषा, वास्तविक संसार की स्थिति अथवा संदर्भ डैश को दर्शाने के पांच तरीके हैं। तो ये सारे के सारे जो कि आपके पांच तरीके, जैसे कि आपका स्टैटिक पिक्चर्स हो गए, रिटर्न सिंबल्स हो गए, स्पोकन एंड रिटर्न लैंग्वेज हो गए, रियल वर्ल्ड सिचुएशंस होगी, कॉन्टेस्ट हो गए, ये सारी की सारी चीजें क्या हैं? तो ये सारी की सारी चीजें क्या है आपके चिंतन या मनन करने के लिए, आपको विस्तारित रूप से गणित सिखाने के लिए उपयोग में लाए जाते हैं। तो क्या है ये आपके गणित के पाठ्यचर्या, गणित के शब्द भंडार, गणित चिंतन एवं विचार, ज्यामितीय प्रकरण। तो ये सारे के सारे क्या है आपके ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही होगा कि गणितीय चिंतन एवं विचार करने के लिए आपको क्या किया जाता है, ये सारी की सारी चीजों का इस्तेमाल किया जाता है। देखिए गणित का पाठ्यचर्या तो होगा नहीं, क्योंकि गणित के पाठ्यचर्या में कभी भी आपकी मौखिक या लिखित करके कोई ऐसा आपका चैप्टर ऐड नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन तो पहले ही खत्म हो गया। चौथा भी आपका खत्म हो गया ज्यामितीय प्रकरण। ज्यामिति क्या होता है, वो जो कि आपके ज्योमेट्री से रिलेटेड होता है। दो तो आपके यहीं पर ही खत्म हो गए। शब्द भंडार में आपका स्थिर चित्र कैसे आ सकता है, नहीं आ सकता। हाथ से कही वाली चीज कैसे आ सकती है, नहीं आ सकती। तो ये सारी की सारी चीजें क्या है, गणितीय चिंतन एवं विचार को आगे बढ़ाने के लिए प्रस्तुत में या इस्तेमाल में की जाती है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मानसिक गणित संबंधित गतिविधियां महत्वपूर्ण हैं क्योंकि यह निम्नलिखित में से किसी एक के अवसर उपलब्ध कराती है। तो किस प्रकार के उपलब्ध कराती है आपके मेंटल मैथ? पहला, कलन विधि यानी कि एल्गोरिथम्स को सीखने में निपुणता प्राप्त करना और कम समय में अधिक संख्याओं में समस्या का अभ्यास करना। दूसरा, परिकलन में परिशुद्धता के साथ उनकी गति को बढ़ाना और परीक्षाओं में उनके निष्पादन में सुधार करने में मदद करना। तीसरा, मानसिक संगणना संबंधित प्रक्रियाओं का विकास, क्योंकि शिक्षार्थी तेज गति से संख्याओं के परिकलन के बीच संबंध की पहचान करने की कोशिश करते हैं। और चौथा, पेपर पेंसिल का उपयोग करते हुए कक्षा में प्रक्रिया को सीखने में निपुणता प्राप्त करना। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर है। मेंटल मैथ होता क्या है? तो मेंटल मैथ में एज ए ट्रिपल क्वेश्चन यानी कि ट्रिक क्वेश्चन होते हैं जो कि आपको जल्दी से जल्दी प्रकरण सॉल्व करने के लिए, जल्दी से जल्दी आपको न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए आपके उसमें प्रैक्टिस करवाई जाती है। तो यहाँ पर देखो बोल रखा है मानसिक संगणना संबंधित प्रक्रियाओं का विकास, क्योंकि शिक्षार्थी तेज गति से संख्या का परिकलन के बीच संबंध की पहचान करने की कोशिश करते हैं। तो सारी की सारी चीजें आपको नई नई तरीके से सिखाने के लिए, गणित के क्वेश्चनों को नई से सॉल्व करने के लिए, ट्रिक से करने के लिए आपको वहां पर सारी चीजें मेंटल मैथ में ऐड की जाती हैं। तो ऑप्शन नंबर थर्ड इसका बिल्कुल सही आंसर था। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे आज की वीडियो में। तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिख के बताइएगा कि इन टोटल क्वेश्चंस में से आपके कितने क्वेश्चन बिल्कुल सही हुए, ताकि आपका फीडबैक मिल सके मुझे। ओके, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगर आपके मन में वीडियो के रिलेटेड कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो किसी क्वेश्चन में, तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूंगा। अगर आपने चैनल को अब तक Subscribe नहीं करा तो जल्दी से Subscribe कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।